जय हिंद, जय भारत। मैं चिराग शर्मा। इस समय की बड़ी महत्वपूर्ण सूचना जितने भी लोग देख रहे हैं इस वीडियो को खास तौर पर बैंक से जुड़ी हुई, कभी आपने सुना होगा किसी शहर में, किसी नगर में खास तौर पर कभी कोई ओटीपी के माध्यम से ऑनलाइन ठगी के मामले सामने निकल कर आते हैं, तो कभी कोई लिंक के माध्यम से। फिलहाल हिसार के पीएनबी बैंक दाबड़ा चौक स्थित पीएनबी बैंक में मौजूद हूँ। हमारे साथ चीफ मैनेजर अनुपम मरंदी जी मौजूद हैं, इनसे जान लेते हैं जितने भी लोग खास तौर पर देख रहे हैं, अगर कोई भी फेक ओटीपी मांगे आपसे, बैंक कर्मचारी क्यों ना हो या फिर कोई लिंक आए, तो कृपया कर उनको न खोले और न ही उनका कोई रिप्लाई दें, क्योंकि उसके बाद आप धोखाधड़ी के शिकार हो जाएंगे।
ये बस सेकंड सेकंड ले। दोबारा दोबारा ले दोबारा ले।
उसके बाद ना आप वहाँ के रहेंगे ना आप यहाँ के, क्योंकि अगर बैंक की तरफ से बात करूँ, बैंक की तरफ से ना तो कोई ऐसा ओटीपी आपसे मांगा जाता, ना ही कोई ऐसा लिंक भेजा जाता। वो फेस टू फेस आपसे रूबरू बुलाकर पूछताछ करते हैं, ना कि कोई ओटीपी के माध्यम से, ना ही कोई लिंक के माध्यम से। सर नमस्कार, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, सभी दर्शकों को भी नमस्कार। जैसा कि आपने सभी दर्शकों को अवगत कराया और बताया भी कि बैंक या किसी भी बैंक के तरफ से या एनबीएफसी के तरफ से कोई भी इस तरह का कॉल या मैसेज नहीं जाता है कि बैंक ने कोई ओटीपी भेजा है तो उसके शेयर करें, या कोई केवाईसी के लिए ऑनलाइन आप मुझे डॉक्यूमेंट जमा कर दें कि ता, ताकि डॉक्यूमेंट हो जाए, या लॉटरी को लेके आजकल ये भी एक नया तरीका चल गया कि आपको लॉटरी लगी है तो फिर उसको लेके कि लॉटरी लगी है तो आप इसको वो करें, आप नंबर शेयर करें या ओटीपी शेयर करें। तो सभी ग्राहकों से यही अनुरोध रहता है और थोड़ा सचेत रहें कि इस तरह की कोई भी चीज़ अगर आपको कोई व्यक्ति, अनजान व्यक्ति या अनजान नंबर से कॉल आए, दूसरा या कोई मैसेज आए, या एंड्रॉयड फ़ोन में कोई लिंक आए जिस पे आपको बोला जाए कि इस पे क्लिक करें या लिंक फर्दर शेयर करें, तो उस तरफ प्लीज़ बिना बैंक वालों किसी बैंक में आके जानकारी लें, तभी उस चीज़ को उस चीज़ को तो करना ही नहीं है पहला। और अगर ऐसी चीज़ आती है तो कृपया करके ज़रूर अपने नज़दीकी ब्रांच में जाके ये बात बताएं और अपने आप को इस धोखाधड़ी से बचाए रखने का सबसे अच्छा उपाय यही है कि प्लीज़ उन सब चीज़ों पे ध्यान ना दें। ना तो ऐसा अगर आपने ना किया तो हो सकता है कि आपकी जो जमा पूंजी रखी हुई है उसका नुकसान आपको हो सकता है।
सर एक बात है, अगर बैंक से जुड़ा हो कोई भी कार्य हो, जैसे कि आजकल फेक मैसेज चल पड़े हैं, ओटीपी दीजिए सर आपका, नहीं तो अकाउंट बंद हो जाएगा, खाता बंद हो जाएगा, ये हो जाएगा, चार्जेस कट जाएंगे, तो जो जितनी भी एक फेक बातें कही जाती है, अगर कोई व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा हो तो मान लीजिए अगर मेरे पास ओटीपी आता है तो क्या मुझे उस पर कुछ मैसेज करना चाहिए रिप्लाई, या फिर मैं सीधा बैंक से कंसर्न कर सकता हूँ?
अगर मान लीजिए कोई ओटीपी आता है और आपने कोई बैंक के ट्रांजैक्शन के लिए अनुरोध किया है तब ओटीपी आता है, तब तो सही है, उस पर लिखा होगा वो बैंक से आ रहा है।
हाँ जी।
अगर आपने कोई भी बैंक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन या कोई भी काम ना नहीं किया है और आपको ऐसे ओटीपी या लिंक आ रहे हैं तो कृपया करके प्लीज़ वो लिंक पे या ओटीपी किसी को ना बताएं, ना शेयर करें लिंक पे, ना लिंक पे क्लिक करें, क्योंकि बैंक सिर्फ आपके ट्रांजैक्शन को लेके ओटीपी भेजता है जो कि एक मैंडेटरी चीज़ है कि आपको ओटीपी से ही आप ट्रांजैक्शन कर पाएँगे। तो प्लीज़ उसका ध्यान ना दें, क्योंकि बैंक से और अगर कोई आपको धम, ऐसे फ़ोन में धमकाते हैं ग्राहकों को कि आपका खाता बंद कर देंगे, ये कर देंगे, ऐसा काम में नहीं होता बैंक में, ना ही फ़ोन से केवाईसी होते। केवाईसी आपको या वो, वो आधार के थ्रू ही या वोटर आईडी या पासपोर्ट, पैन वगैरह के थ्रू ही हो सकता है। वो आप सरकारी बैंकों में, किसी भी बैंक में तो आप स्वेच्छा खुद चले जाएँ और वो वहाँ पे अपने कागजात जमा करके करवाएँ। ये नहीं कि आपके मोबाइल से, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो चांसेस ये ज़रूर है कि आपसे कोई धोखाधड़ी कर रहा है।
हाँ जी। सर, कई दर्शकों के मन में ये भी सवाल रहता है, कई बार देखने में भी आता है, अमूमन तौर पर बात करूँ शहर में, मान लीजिए अब मैंने कोई खाता खुलवाया बैंक में, मेरा बैंक था पहले दस किलोमीटर दूर, अभी भी है, और पीएनबी बैंक की ब्रांच कहीं पास में खुल गई मेरे, तो क्या मैं सुविधाएँ वही सुविधाएँ यहाँ से भी ले सकता हूँ या मुझे दस किलोमीटर दूर ही जाना पड़ेगा?
नहीं, इस पे इस वो सब बैंकों में अलग अलग तरह की कुछ जानकारियाँ या गाइडलाइंस आई हुई हैं। आप जो आम तौर पे जो छोटे मोटे काम हैं ज़रूर आप कर सकते हैं अपने नज़दीकी ब्रांच से। पैसे निकालने का काम, जमा करने का काम, ट्रांसफ़र का, आरटीजीएस का, हाँ ज़रूर से उसमें कुछ उच्चतम जो लिमिट है वो बैंक ने वो मापदंड से के लिए दी गई है, लेकिन अगर आप चाहें तो वहाँ से कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने ATM इशू कराना है, आपको अपना खुद का नंबर बदलना है, चेकबुक इशू कराना है, तो उस ब्रांच में जाने की आवश्यकता होती है जहाँ आपका खाता है। फिर भी बैंकों ने सब सब कस्टमर की सुविधाओं के लिए बैंक ने, जैसे हमारे बैंक पीएनबी ने पीएनबी वन ऐप एक बहुत ही साधारण सिंपल ऐप दे दिया है जो एंड्रॉयड फ़ोन, एप्पल के आईओएस वगैरह में अवेलेबल है। आप चाहें तो उससे भी आ, उसका इस्तेमाल करके सारे काम घर से कर सकते हैं। नहीं तो जैसा मैंने बताया कि कुछ ट्रांजैक्शंस या कुछ काम आपको अपने ब्रांच पे जाके ही करना पड़ता है, तो उसकी वो है सीमा।
सर, एक अंतिम सवाल कहीं ना कहीं, जैसे कि अगर बुजुर्ग पेंशन की बात करूँ, खासतौर पर महिलाओं और पुरुषों के लिए, कई लोगों पर ना तो एंड्रॉयड फ़ोन ना ही कोई कीपैड फ़ोन होते हैं, वो बेचारे इंतज़ार करते हैं पेंशन कब आएगी, कभी इनसे पूछ लिया, कभी अड़ोसी पड़ोसी से, तो उनके लिए मान लीजिए किस प्रकार का प्रावधान है? अगर कोई बैंक में आता है पूछने के लिए तो बैंक वाले जितने भी कर्मचारी हैं खासतौर पर, क्या उन्हें बता देते हैं या नहीं ऐसा कुछ?
नहीं, देखिए दो तीन चीज़ें हैं, जैसे कि मान लीजिए उन्होंने अप्लाई कर दिया, अब उन्हें उस गवर्नमेंट के ऑफिस से पता चल गया या ज्ञात हुआ है कि उनका अप्रूवल हो गया है, अब उनकी पेंशन शुरू हो जाएगी।
हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल।
अगर मान लीजिए इसी महीने की बात मैं करूं कि दिसंबर में उनकी पेंशन आनी थी, अगर उन्हें पता नहीं है, किसी कारण उन्होंने नंबर अपडेट नहीं कराया है, तो उन्हें ओटीपी मतलब उनका मैसेज नहीं गया कि मेरे पेंशन आई है, तो अगर उनके पास पासबुक है तो किसी भी नज़दीकी पासबुक अपडेट सेंटर से वो अपना खाता अपडेट, पासबुक अपडेट करा सकते हैं, उनसे उनको उनकी जानकारी मिल जाएगी।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हम्म।
दूसरा, या तो अपने नज़दीकी ब्रांच में चले जाएं, वहाँ के मैनेजर या डेस्क ऑफिसर से किसी भी क्लर्क से पूछें कि मेरा खाता में मुझे मेरी पेंशन आई है या नहीं आई है, बता दिया जाए। और ये काम उन्हें किताब ले जाना होगा ताकि कोई और व्यक्ति वो उनकी जानकारी खुद से ना ले ले। तो ये करेंगे तो सभी बता ही देते हैं, ब्रांच में उन्हें जानकारी मिल जाएगी।
सर एक अंतिम सवाल बस लास्ट आखिरी, कि कई बार देखने में आता है कि मान लीजिए कोई ATM में पैसे निकलवाने के लिए गया, ATM मशीन में डालते हैं दो से तीन बार पर ATM शो नहीं कर पाता किसी टेक्निकल फॉल्ट के कारण, पर उसके बावजूद भी कुछ लोग आते हैं पीछे से, उनका ATM अंकल जी मैं मदद करता हूँ या भाई साहब मैं मुझे दीजिए, वो मदद के बहाने ATM बदल कर ले जाते हैं मान लीजिए, या कुछ और भी, तो उनको आप क्या मैसेज देना चाहते हैं, खासतौर पर चाहे बुजुर्ग हो, महिला हो या युवा हो?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ कि हमारी सावधानी हमारे हाथ में ही है। हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं ATM मशीनें वगैरह या बीएनए पैसा जमा या निकालने का, तो हमारे आसपास कोई व्यक्ति ना हो, जो भी अनजान हो, अनजान व्यक्ति ना हो, किसी भी अनजान व्यक्ति को अपने बगल में ना खड़ा होने दें, ना उनसे मदद लें। मुख्यतः ATM पे आप पाएंगे कि कोई ना कोई गार्ड रहता ही है या ब्रांच के बगल में रहती है। अगर किन्हीं को दिक्कत परेशानी है तो ज़रूर आप गार्ड से मदद लें, लेकिन कृपया करके किसी भी अनजान व्यक्ति से कभी भी मदद ना लें। वो आपका कार्ड आपके आंख पलक झपकने से भी पहले वो आपका कार्ड बदल देगा, आपको पता नहीं चलेगा। आपके सामने पिन, आप उनके सामने पिन डालेंगे तो पिन भी ज्ञात होगा। इससे ये होगा कि आपके सारे पैसे निकलने का आपको नुकसान हो सकता है। तो ये चीज़ ना करें। कोई आ भी जा रहा है अनजान व्यक्ति तो आप उनसे थोड़ा सा रिक्वेस्ट कर लें कि सर मेरा काम हो जाने दीजिए, तब आप आ जाना, क्योंकि ये आपके लिए सुरक्षा का ही एक तरीका है और इसे थोड़ा सा ध्यान रखें सभी।
सो फिलहाल जितने भी लोग इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं, कृपया कर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपको कोई असुविधा लगती है बैंक से रिलेटेड अगर, तो ख़ास तौर पर आसपास के जितने भी बैंक में आप जाते हैं उन मैनेजर साहब जो भी बैठे होते हैं उनसे भी आप बात शेयर कर सकते हैं कि मुझे इस प्रकार की असुविधा लगती है। और ख़ास तौर पर ATM में जितने भी मेरे भाई बहन, माता या पिता, जितने भी लोग ATM यूज़ करते हैं, ख़ास तौर पर अगर आप ATM में पैसे निकलवाने के लिए जा रहे हैं तो आप एक समय में आप ही होंगे या फिर उस ATM का सिक्योरिटी गार्ड, उसके अलावा किसी भी व्यक्ति को अंदर न आने दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कोई ओटीपी लिंक पर क्लिक न करें बगैर किसी वजह के, क्योंकि आपकी खून पसीने की कमाई, इतने वर्षों की मेहनत कोई दो सेकंड में ले जाएगा जनाब। तो सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, आपकी सचेतता ही आपके हाथ में है। सो वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं कि आपका क्या मानना है।